अलो फ्रेंट्स, पैटन सिखने की इस सिरीज में, आज हम देख रहे हैं पैटन नमबर 26 तो उसके लिए सबसे पहले हम एक CLR, SCR स्टेटमेंट लिग देते हैं, ताकि हमें कोई प्रिवेस आउट्पुट दिखाई ना दे और उसके बाद हम GET CLR स्टेटमेंट लिग देते हैं, अभी पैटन को हम जैन से देखें, तो उसके अंदर टोटल हमें 5 रोस चाहिए हैं, और हर एक रो के अंदर हमें different number of star print करवाने हैं, लेट एस से रो नमबर 1 के अंदर हमें 2 star print करवाने हैं, रो नमबर 2 के अंदर हमें 4 star print करवाने हैं, रो नमबर 3 के अंदर हमें 6 star print करवाने हैं, रो नमबर 4 के अंदर हमें 8 star print करवाने हैं, और रो नमबर 5 के अंदर हमें 9 star print करवाने हैं, यानि कि हमें maximum एक रो के अंदर 9 star प्रिंट करवाने हैं और अगर हम एक star को एक column के तौर पे treat करें तो हमें total 9 columns चाहिए यानि कि हम ऐसा भी कही सकते हैं कि इस पूरी pattern को हमें 5 cross 9 grid के अंदर print करवाने हैं तो उसके लिए हम एक for loop ले लेते हैं और उस for loop के अंदर हम message के तौर पे लिखते हैं कि i is equals to 1 प्रिंट कर रहा हैं उसके अंदर हम एक और for loop लेते हैं और उस for loop के अंदर हम message के तौर पे लिखते हैं कि j is equals to 1 j less than or equals to 9 और j plus plus जहां पे j और कुछ नहीं लेकिन column की value प्रिंट कर रहा हैं अभी j वाले for loop के अंदर हम एक printf statement लिखते हैं और उस printf statement के अंदर हम star को print करवाते हैं यानि कि जब i is equals to 1 होगा उस वक्त j का loop 9 time execute होगा और उसके साथ साथ printf statement भी 9 time execute होगा यानि कि हमें वो 9 star print करके देगा और एक बाद 9 star print हो जाए उसके बाद हमें हमारे control को नई line में ले जाना है तो उसके लिए हमें एक और printf statement लिखते हैं और उस printf statement के अंदर हम slash n लिखते हैं यानि कि वो हमें हमारा control नए line में लाके देगा यानि ये पूरा fall look का structure हमें 5 cross 9 grid के अंदर सभी जगह पे star print करके देगा नव जो i और j दो variable का हमने use किया है वो दो variable को हम उपर declare कर देते हैं let us say integer i as well as j and then program को test कर देते हैं तो हमें 5 cross 9 grid के अंदर सभी जगह पे star print होके मिल रहे हैं जोकि perfectly सही है पर हमें कुछ जगह पे star की बदले space print करवाने हैं तो उसके लिए हमें pattern को फिर से एक बार analyze करना पड़ेगा तो अभी हमने देखा कि row की value हम i से represent कर रहे हैं और column की value हम j से represent कर रहे हैं और हर एक row को हम जान से देखें तो उसकी कुछ j की value के लिए हमें space print करवानी है और कुछ j की value के लिए हमें star print करवानी है तो हम चेक कर लेते हैं कि कौन सी J की value के लिए हमें space print करवाने है और कौन सी J की value के लिए हमें star print करवाने हैं तो जब I equals to 1 होता है उस वक्त J की value 1 and 9 के लिए हमें star print करवाने हैं otherwise हमें space print करवाने हैं जब i is equal to 2 होता है उस वक्त j की value 1, 2, 8 and 9 के लिए हमें star print करवाने हैं otherwise हमें space print करवाने हैं i की value 3 हो उस वक्त j की value 1, 2, 3, 7, 8 और 9 के लिए हमें star print करवाने हैं otherwise हमें space print करवाने है, I की value 4 हो, उस वक्त J की value 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 और 9 के लिए हमें star print करवाने है, otherwise हमें space print करवाने है, और I की value 5 हो, उस वक्त J की value 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 9 के लिए हमें star print करवाने है, otherwise हमें space print करवाने है, यानि की I is equals to 1 के लिए हम ऐसा कह सकते हैं, कि जब J की value 1 या 1 से कम हो, as well as 9 या 9 से ज़्यादा हो, उस वक्त हमें star print करवाने है, otherwise हमें space print करवाने है, जब I की value 2 हो, उस वक्त J की value 2 या 2 से कम हो, as well as 8 या 8 से ज़्यादा हो, उस वक्त हमें star print करवाने है, otherwise हमें space print करवाने है, I की value 3 हो, उस वक्त J की value 3 या 3 से छोटी हो, या फिर 7 और 7 से ज़्यादा हो, उस वक्त हमें star print करवाने है, otherwise हमें space print करवाने है जब i की value 4 हो उस वक्त j की value 4 या 4 से छोटी हो या फिर 6 या 6 से ज़्यादा हो उस वक्त हमें start print करवाने है otherwise हमें space print करवाने है और जब i की value 5 हो उस वक्त हमें सभी j की value के लिए हमें start print करवाने है otherwise हमें space print करवाने है तो i is equals to 5 के लिए भी हम उपर जैसा लिखें तो हम कुछ ऐसा लिख सकते हैं कि j less than or equals to 5 या फिर j greater than or equals to 5 हो तब हमें star print करवानी है otherwise हमें space print करवाना है यानि इन पांचों statement को अगर हम common लिखना चाहें तो हम कुछ ऐसा लिख सकते हैं कि j less than or equals to x और j greater than equals to y अभी x की value हम ध्यान से देखें तो जब i की value बढ़ती है उस वक्त x की value में हमेशा increment होता है और y की value में हमेशा decrement होता है तो अभी हम फिर से एक बार x और y की value को analyze करें तो जब i की value 1 होती है उस वक्त x की value 1 and y की value 9 होती है i की value 2 होती है उस वक्त x की value में increment होता यानि की 2 होती है और y की value में increment होता यानि की 8 होती है i equals to 3 के लिए x की value 3 and y की value 7 होती है i is equals to 4 के लिए x की value 4 and y की value 6 होती है और i equals to 5 के लिए x की value 5 और y की value 5 होती है यानि अभी हम x की value को ध्यान से देखे तो जब x की value 1 होती है उस वक्त i की value b1 है x की value 2 होती है उस वक्त i की value b2 है x की value 3 होती है उस वक्त i की value 3 है x की value 4 होती है उस वक्त i की value 4 है और x की value 5 होती है उस वक्त i की value 5 है यानि कि i और x की value हमेशा equivalent होती है यानि अभी जो हमने equation find किया उस equation के अंदर हम j less than or equals to x की जगह पे j less than or equals to i लिखे तो भी हमारा programming logic perfectly valid है अभी हम i और y का addition करें तो 1st case में 1 plus 9 10 होता है 2nd case में 2 plus 8 10 होता है 3rd case में 3 plus 7 10 होता है 4th case में 4 plus 6 10 होता है और 5th case में 5 plus 5 10 होता है यानि कि हम ऐसा कह सकते है कि i और y का addition हमेशा 10 होता है और अगर उसके उपर से हम y की value को derive करें तो y की value हमेशा 10 minus i होती है यानि अभी जो equation लिखा उसके अंदर हम y की value को put up करें तो हम कुछ ऐसा लिख सकते है कि j greater than or equals to 10 minus i अभी हमने दो fall loop लिखे थे जिसमें से पहला fall loop i यानि की row के लिए था और दूसरा fall loop j यानि की column के लिए था और दूसरे fall loop के अंदर हमने एक print tab statement लिखा था जिस print tab statement के अंदर हमने star को print करवाया था यानि ये पूरा structure हमें 5 cross 9 grid के अंदर star print करके दे रहा है लेकिन अभी हमने एक condition identify की और वो condition जब सही होती है उस वक्द ही हमें star को print करवाना है otherwise हमें space को print करवाना है तो उसके लिए हमें इस print tab statement को एक if else block के बीच में लिखना पड़ेगा और if की condition के तोर पे जो हमने अभी condition identify की उसको put up करना पड़ेगा as well as जब condition गलत हो उस वक्द हमें space को print करवाना है तो हम else block के अंदर एक print tab statement लिखते है और उस print tab statement के अंदर हम space को print करवा देते है यानि इतना logic लिखने के बाद हमें हमारे desire pattern मिल सकती है तो लटस से उसको भी हम एक बार program के अंदर check कर लेते है तो अभी हमने देखा कि जे वाले fall look के अंदर जो print tab statement हमने लिखा है हमें एक print tab statement लिखना है जिस print tab statement के अंदर हमें space को print करवाना है उसके अलावा if के अंदर हमें condition के तौर पे लिखना है कि j less than or equals to i और j greater than or equals to 10 minus i और फिर program को एक बार test करना है तो हमें हमारे desire pattern 5 rows के लिए मिल रहेंगे जो कि perfectly सही है अब अगर हमें यही pattern को n rows के लिए print करवाना हो तो सबसे पहले हमें एक integer variable n की ज़रूरत पड़ेगी और उस n की value हम user के पास से scanf statement की मदद से लेंगे तो उसके लिए scanf statement के अंदर हमें लिखना पड़ेगा कि percent in d address of n और scanf के ऊपर हम एक printf statement लिखेंगे और उस printf statement के अंदर हम message के तौर पे लिखेंगे कि enter n अभी जो दोनों fall loop हमने यहाँ पे लिखे है वो दोनों fall loop 5 rows के हिसाब से लिखे है तो उसको भी हमें n rows के हिसाब से convert करना पड़ेगा तो let us say i less than or equals to 5 को हम i less than or equals to n कर देते है j less than or equals to 9 को हम j less than or equals to 2 into 5 minus 1 भी लिख सकते है और 5 को हमें n में convert करता है यानि कि अब हमारी condition j less than or equals to 2 into n minus 1 होगी उसके बाद जो if वाला statement है उसके अंदर j greater than or equals to 10 minus i की जगा पे j greater than or equals to 2 into 5 minus i कर सकते है और 5 को हमें n में convert करना है तो उसके लिए हम निखेंगे j greater than or equals to 2 into n minus i एन फिर प्रोग्राम को एक बार test कर देंगे जहाँ पे मैं n की value 5 insert कर रहा हूँ तो हमें हमारी desire pattern 5 rows के लिए मिल रही है चोकि perfectly सही है एक और बार प्रोग्राम को run करते है जहाँ पे मैं n की value 18 insert कर रहा हूँ तो हमें हमारी desire pattern 18 rows के लिए मिल रही है चोकि perfectly सही है यानि कि हम ऐसा कह सकते है कि इस प्रोग्राम के through हम pattern number 26 को n rows के लिए easily print कर रहा सकते है So I hope कि आपको इस प्रोग्राम के अंदर अच्छी तरीके से समझ आच चोकी होगी आज के वीडियो में बस इतना है नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे Thank you very much